नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का आपकी Apni Pathshala पर। मैं हूं Ankit Avasthi, आप हैं मेरे साथ में रियल न्यूज एंड एनालिसिस में, जहां हम देश और दुनिया की उन तमाम खबरों की चर्चा करते हैं। भारत में नेचुरल फार्मिंग की चर्चा हो रही है, क्यों हो रही है सुनिएगा ध्यान से। साथियों, हाल ही में भारत का जो बजट आया ना, उसमें प्राकृतिक कृषि, आत्मनिर्भर भारत की आत्मनिर्भर कृषि पर जोर दिया गया। तो बड़ा सवाल बनता है कि भारत को क्या वाकई में प्राकृतिक कृषि पर ध्यान देना चाहिए, नंबर एक। और दूसरा सवाल बनता है प्राकृतिक कृषि और ऑर्गेनिक कृषि में अंतर क्या है, यानी कि नेचुरल फार्मिंग और ऑर्गेनिक फार्मिंग में असली डिफरेंस क्या है, क्योंकि भारत सरकार इस बार 1.2 करोड़ रुपए बूस्ट करने पर राज्यों पर खर्च करने की कह रही है, नए लोग ऐड करने की कह रही है कि नेचुरल फार्मिंग से भारत में नए फार्मर्स को मोटिवेट, फार्मर्स तो पुराने ही हैं, उनको इसके अंदर जोड़ा जाएगा कि नेचुरल फार्मिंग करिए। इसलिए खबर बनती है कि बजट में 1 करोड़ फार्मर्स को ऑर्गेनिक फार्मिंग फोरसाइट्स में लाने का प्रयास किया जाएगा, साथ ही साथ नेचुरल फार्मिंग पर जोर दिया जाएगा। एक तरीके से यह कहा जा रहा है कि सरकार अपने स्तर पर बजट में एग्रीकल्चर पर जो 1.5 लाख करोड़ खर्च कर रही है, उस 1.5 लाख करोड़ में नेचुरल फार्मिंग बहुत बड़ा फैक्टर है। तो अब बड़ा सवाल यह बनता है कि सर बात तो नेचुरल फार्मिंग की कर रहे हो, क्या नेचुरल फार्मिंग ऑलरेडी भारत में प्रैक्टिस हो रही है? जी हां, 11 राज्यों में ऑलरेडी नेचुरल फार्मिंग प्रैक्टिस में हो रही है। लगभग साढ़े छह एकड़, साढ़े छह लाख हेक्टेयर एरिया पर ऑलरेडी नेचुरल फार्मिंग से कल्टीवेशन हो रहा है। भारत में इस बार के बजट में इस बात पर जोर दिया गया है कि हम आने वाले समय में एक पुश, स्ट्रांग पुश लाएंगे 1 करोड़ फार्मर्स के लिए भारत भर में, जो कि नेचुरल फार्मिंग और सपोर्टेड बाय सर्टिफिकेशन और ब्रांडिंग के थ्रू उन्हें हम रिकॉग्निशन देंगे। अब बड़ा सवाल यह बन गया कि सर अब तक तो हम ऑर्गेनिक फार्मिंग सुनते आ रहे थे, ये नेचुरल फार्मिंग नई चीज क्या हो गई, जिसको भारत सरकार कह रही है कि 1 करोड़ फार्मर्स को हम इसके माध्यम से सर्टिफिकेट देंगे, ब्रांडिंग देंगे कि इन्होंने नेचुरल फार्मिंग करी है और उसके माध्यम से कृषि को पनपाया है, और इस काम के लिए 1.5 लाख करोड़ रुपए एग्रीकल्चर और अलाइड एक्टिविटीज के लिए दिए गए हैं। तो फिर ये एक अपने आप में बड़ा सवाल है कि इतने राज्य जो ऑलरेडी नेचुरल फार्मिंग कर रहे हैं वो करेंगे क्या और सरकार की मंशा क्या है। तो सरकार की मंशा क्या है वो तो मैं ये समझा दूं कि सरकार इसके माध्यम से अगर आप नेचुरल फार्मिंग कर रहे हैं तो जांच करके आपके प्रोडक्ट को कह देगी कि हां भाई ये सर्टिफिकेट रहा जिसमें लिखा हुआ है कि ये नेचुरल फार्मिंग से तैयार किया गया है। लेकिन हमारा सवाल बड़ा बनता है, सर अब तक तो मार्केट में ऑर्गेनिक फार्मिंग ऑर्गेनिक फार्मिंग चलती थी, अब ये अचानक नेचुरल फार्मिंग क्या आ गई? क्योंकि प्रधानमंत्री किसानों से कह रहे हैं कि दुनिया को ध्यान में रखते हुए नेचुरल फार्मिंग करिए, तो ये है क्या? तो ऐसी स्थिति में आपके दिमाग में एक बड़ा सवाल बनता है कि जब फाइनेंस मिनिस्टर के द्वारा अपनी प्रायोरिटी जब तय की गई एग्रीकल्चर सेक्टर में, तो प्रोडक्टिविटी और रेजिलियंस एग्रीकल्चर में, employment, skilling, inclusive human resources development, social justice, manufacturing service, urban development, energy security, infrastructure, innovation, research and development और नेक्स्ट जनरेशन रिफॉर्म्स की बात की गई। तो साहब नेचुरल फार्मिंग को क्या दे करके आप लाभ पहुंचाना चाहते हो? तो देखो, नेचुरल फार्मिंग होती क्या है, पहले इसको समझ लेते हैं। आज आपके द्वारा जब फार्मिंग वर्ड सुना जाता है तो उसमें तीन चीजें यूज की जाती हैं जब से अपने देश में ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ है। क्या? High yielding variety H Y V seeds, यानी कि अगर ऐसे बीज उपयोग में लिए जाएं जिनसे उत्पादन बढ़ता हो, तो एक तो उनका उपयोग नंबर वन। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज थी फर्टिलाइजर। तो पहली बात तो हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स जो कि लैब में बन रहे हैं उनका उपयोग किया गया हरित क्रांति के पीछे मुख्य कारक। दूसरा था फर्टिलाइजर। फर्टिलाइजर की खेती मतलब पॉइंट क्या है कि हमारे देश में फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड्स जब ग्रीन रेवोल्यूशन हुआ तो भर भर के यूज हुआ, जिससे हमने उत्पादकता में ग्रोथ देखी। लेकिन ये फर्टिलाइजर प्राकृतिक नहीं थे, ये फर्टिलाइजर लैब में बने हुए फर्टिलाइजर्स थे। वो फर्टिलाइजर्स थे जिन्हें लेबोरेटरी के द्वारा तैयार किया गया, यूरिया तैयार किया गया, डीएपी तैयार किया गया। ये वो फर्टिलाइजर्स थे जिनका उपयोग करके उत्पादकता को बढ़ाने के लिए एक्सप्लोजिव तरीके से उपयोग किया गया। इसका मतलब साफ था कि अगर इतने फर्टिलाइजर्स आप यूज कर रहे हैं तो आने वाले समय में कहीं ना कहीं आप उस रसायन को पौधों के माध्यम से इंसानी शरीर में भेज रहे हैं। इंसानी शरीर में जब रसायन पहुंचे तो परिणाम यह निकला कि इंसान ने बीमारी को अपने शरीर में लगा लिया। आज जो आप मेजॉरिटी ऑफ कैंसर सुनते हैं, डायबिटीज सुनते हैं या फिर ओबेसिटी देखते हैं, उसके पीछे यही सारे रासायनिक तरीके हैं जिन्हें उत्पादकता में यूज किया गया है। तो अर्थात हम प्राकृतिक तरीके से जो फसलें पैदा हो सकती थी उसके माध्यम के स्थान पर हमने फर्टिलाइजर यूज किए। तो अब सवाल बना, सर ऑर्गेनिक फार्मिंग के अंदर तो बहुत अच्छे से काम किया जाता है, क्या किया जाता है? सर ऑर्गेनिक फार्मिंग में बाहर से जो रासायनिक खाद है इसके स्थान पर प्राकृतिक खाद डाली जाती है, ऑर्गेनिक खाद डाली जाती है, जैसे गाय का गोबर से बना हुआ खाद या फिर पेड़ पौधों के कचरे से कंपोस्ट से बना हुआ खाद, वर्मी कंपोस्ट से बना हुआ खाद, ऐसी चीजें उपयोग में ली जाती हैं। तो फिर नेचुरल फार्मिंग में क्या डिफरेंस है? तो देखिए ऑर्गेनिक फार्मिंग और नेचुरल फार्मिंग में जो सबसे बड़ा अंतर है ना, वो बस यहीं पर आके खत्म होता है। क्या? आज की जो हमारी रेगुलर कल खेती है जिसमें कि हम केमिकल फर्टिलाइजर डाल के उत्पादकता बढ़ा रहे हैं, उस केमिकल को अगर बाहर से डलने वाले ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर से रिप्लेस कर दें तब तो उसे ऑर्गेनिक फार्मिंग कहा जा रहा है। और अगर आपने बाहर से ऑर्गेनिक फार्म, ऑर्गेनिक वो नहीं डाला, खाद नहीं डाला, और प्रकृति जो पसंद कर रही है और जो प्राकृतिक तरीके आपको पता हैं, जैसे मिट्टी के अंदर उत्पादकता बढ़ाने के लिए कृषि को रोटेट करते रहना कि लेग्यूमिनस फसलें कब बोनी है जिससे नाइट्रोजन बढ़े, रोटेशन ऑफ क्रॉप जो है, पता चले कि आप हर बार ही हर बार गेहूं पैदा किए जा रहे हैं, नहीं, पिछली बार आपने गेहूं पैदा किया था तो इस बार मिट्टी के अंदर नाइट्रोजन बढ़ाने के लिए ऐसी फसलें जिनकी जड़ों में नाइट्रोजन उत्पादकता होती है जिससे जमीन में नाइट्रोजन बढ़े, रोटेशन ऑफ क्रॉप होना जरूरी है, नंबर एक। नंबर दूसरा, अगर आपको लगता है मिट्टी में क्षारीयता है तो उसके लिए आप नींबू का उपयोग किए। आपको लगता है कि अम्लीयता है तो आप उसके अंदर पत्तियों का उपयोग किए, नीम की पत्तियों का उपयोग किए, काउ डंक का उपयोग किए, काउ यूरिन का उपयोग किए। आप ऐसी चीजों का उपयोग किए जो आपके पास उपलब्ध थी और उससे आपने प्रकृति को प्रकृति के तरीके से ट्रीटमेंट दिया, इसे नेचुरल फार्मिंग कहा गया।
एक माइनर सा अंतर है कि ऑर्गेनिक फार्मिंग जब होती है तो सरकार उसे पहचान पत्र देती है कि यह ऑर्गेनिक बना हुआ पदार्थ है, और जब प्रोडक्शन नेचुरल फार्मिंग से होता है तो अब तक सर्टिफिकेशन नहीं चल रहा था। और सबसे बड़ा अंतर जो लोग कह रहे थे वो ये था कि ऑर्गेनिक खाद तो बाहर से भी लाया जा सकता है, नेचुरल फार्मिंग आत्मनिर्भरता दर्शाती है। तो बोले आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देना है, ठीक है। तो इसका मतलब सेल दी हेल्दी सॉइल बनाइए, मिट्टी का इरोजन रोकिए, ग्लोबल वार्मिंग के प्रभाव को कम करिए, इस प्रकार से एनिमल वेलफेयर को प्रभाव, मतलब एक प्रकार से इकोसिस्टम डेवलप करिए अपनी खेती को बढ़ावा देने के लिए। अब आपके दिमाग में एक बहुत बड़ा सवाल बनने लगेगा, ऑर्गेनिक खेती भी लगभग ऐसी ही थी, तो अल्टीमेटली ऑर्गेनिक फार्मिंग और नेचुरल फार्मिंग में अंतर क्या रह गया? तो बोले ऑर्गेनिक फार्मिंग में ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर डाल रहे थे, मैनुअर्स डाल रहे थे, है ना, आप यहां पर कोई भी एग्री एग्रोकेमिकल यूज नहीं कर रहे थे, आप यहां पर लोकल रिसोर्सेज को ही यूज कर रहे थे। लेकिन दोनों में बस मेजर अंतर इतना था कि प्रकृति के ज्यादा नजदीक नेचुरल फार्मिंग थी। जो आपको पता है, जैसे कहते हैं दादी मां के नुस्खे, तो ऐसे किसान को भी पता है कि मेरी जमीन को मुझे कैसे सही रखना है। अब आपके दिमाग में एक प्रश्न बना, सर आपको लगता है भारत जिसने भुखमरी की कंडीशन देखी हो, अनाज के लिए एक एक पल का एक समय का खाना छोड़ा हो, आज वो बातें कर रहा है कि नहीं साहब हम तो खेती करेंगे लेकिन अपने तरीके से, जैसे पुराने तरीके से करते थे। सर आपको यह नहीं लगता कि हम क्या इस तरह की हरकत करके अपनी उत्पादकता को कम कर लेंगे? बिल्कुल सही कह रहे हैं। क्या सर आपको यह नहीं लगता कि आज भारत गेहूं का एक्सपोर्ट करता है, हमारी फसलों को बेचता है, पैसे कमाता है, नेचुरल फार्मिंग होगी तो सर ऑब्वियस सी बात है उत्पादकता घटेगी, क्योंकि हाई यील्ड वैरायटी सीड्स ने उत्पादकता बढ़ाई थी, अब आप उसको भी रोक देंगे। ऐसी स्थिति में अगर हुआ तो फिर उत्पादकता घटेगी, तो आप हेल्थ को बचाने निकल रहे हैं लेकिन आपकी पॉकेट की हेल्थ खराब हो जाएगी, तो आप वहीं की वहीं रह जाएंगे। ये बड़ा चैलेंज है साथियों, सरकार को भी पता है कि ये एक बड़ा चैलेंज है, और यही कारण है कि जो ऑर्गेनिक उत्पाद बनकर आते हैं ना, ऑर्गेनिक खेती से जो फसल तैयार होती है वो ढाई से तीन गुना महंगी बिकती है। आज लोग हेल्थ को लेकर के इतने सचेत हो गए हैं, सरकार बेवकूफ नहीं है, सरकार ये समझ चुकी है कि माना कि उत्पादकता घटेगी, अभी हमारे पास में इतना ऑलरेडी कुशन है कि अगर हम ऑर्गेनिक खेती से फसलें पैदा करने लगे और ऑर्गेनिक उत्पाद बनाए तो वो सेहत के लिए तो अच्छे हैं ही हैं। किसान को फायदा यह है कि वो जो कीमत में नुकसान झेलता था ना, अब अगर हम उसको सर्टिफाइड कर दिए कि ये ऑर्गेनिक खेती है, तो ऐसी स्थिति में वो जो फसल है वो ढाई गुना कीमत पर बिकती है। और सच भी है साथियों, ऑर्गेनिक गेहूं अगर आप लेते हैं, ऑर्गेनिक फसलें फल अगर खाते हैं, ऑर्गेनिक तरह से पैदा हुआ कोई भी कोई भी पदार्थ यूज करते हैं, इवन ऐसे एनिमल का दूध आप यूज कर रहे हैं जिसको कि कोई भी बाहर से कोई रासायनिक पदार्थ नहीं खिलाया गया, तो वो कीमत लगभग ढाई गुना ज्यादा है। तो किसान को नुकसान मनी के आधार पर नहीं हो रहा, उत्पादकता जरूर घट रही है। सरकार के पास ये क्वेश्चन है कि चलो हेल्थ की कीमत पर कीमत तो मिल रही है, लेकिन उत्पादकता को हम कंट्रोल कर जाएंगे। मैं आपको बताऊं, श्रीलंका ने ऐसे ही किया था एक बार। श्रीलंका ने अपने स्तर पर क्या किया कि उसने उत्पादकता को वो कॉम्प्रोमाइज करते हुए नेचुरल फार्मिंग और ऑर्गेनिक फार्मिंग को जोर दे दिया। नुकसान ये हुआ कि वो मजबूर हो गए कि बाहर से मंगा के खाना पड़ा, यानी कि डिपेंडेंसी उन्होंने फर्टिलाइजर्स पर से खत्म कर दी थी, लेकिन फिर मजबूरी में उन्हें उससे निपटना पड़ा और कंप्लीट तरीके से ऑर्गेनिक जो उन्होंने अपनाने का सोचा था उसका उन्हें नुकसान हुआ। भारत सरकार के पास एरिया बहुत है, तो कुछ तरीके से कुछ जगह पर यह काम करके किसानों को जो चाहिए वो भी मिल जाएगा पैसा, और जो अच्छी हेल्थ के लिए नेचुरल फार्मिंग और ऑर्गेनिक कृषि करना चाहते हैं उनको भी लाभ पहुंचाया जाएगा। इसलिए बजट में सबका ध्यान रखने का जो प्रयास है वो किया जा रहा है। ठीक है, नेचुरल फार्मिंग में बस अंतर कितना सा है, यहां एक्सटर्नल फर्टिलाइजर्स नहीं डलते, ऑर्गेनिक में आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स कहीं से भी लाके डाल सकते हो, बस इतना सा अंतर है। बाकी मेन रूप से तो ये दोनों एक ही चीज है जिसको बार बार कहा जा रहा है, बस नेचुरल फार्मिंग पर सर्टिफिकेशन नहीं होता था, अब सर्टिफिकेशन भी सरकार कर देगी। तो उम्मीद है सभी साथियों को यह जानकारी भी अब अच्छे से प्राप्त हो जाएगी। ठीक है साहब, तो यहां तक के लिए आज के लिए इतना ही, बाकी यहां से आगे फिर कल आपसे चर्चा करेंगे। अभी के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखें, बड़ों का सम्मान करें, छोटों को प्यार दें और अपना।